तो देखें पकोड़े बनका त्यार होंगे कितने प्यारे बने और यह कैसे बंदे इसमें क्या क्या गया राफ किस तरह बनाए गए है हम आपको सब कुछ दिखाएंगे सब कुछ रिखाएंगे और आपमें फोलोग शत्रोड है हमारा के स हिंडर सब्सक्राइब score बिसमिल्ला अर्मान रहें अस्सलाम अलेकम मैं मुहमद आसिफ आप देख रहे हैं फूड मलक स्टाइल आज हम बनाएंगे बेसन के पकोड़े यहां मौसम बहुत प्यारा है बादल चाहिए होएं हलकिल की बारश हो रही है बड़ा ही प्यारा मौसम है और इस मौसम में बारश की वज़ा से अंध गर पे रहें हम आपको रैस्पी बता रहे हैं गर पे हमारे अपने बैठ के रैस्पी से बनाएं खाएं अंजवाएं करें और घर से बाहिर ना निकले इसमें आप यहीं की सेफटी है ओके और चलते हैं हम रैस्पी की तरफ तो हमने पांच अदद आलो लिए पटाटो इसको चुकेर शेव में काट लिए देख सकते हैं और एक पहली हमने मेदा लिए और एक पहली हमर पर बेसान है यह इकोल होंगे दोनों उसके बाद एक मीडियम स्याज का अपने प्याज लिए ठीक है आरता सारी मिर्चे हैं उन आदी गटी दणीय दो टेवल स्पून्स का दणियय यह पखोडों की जान है इसको जरूरी समाल करना है एक खाने का चम्मच एक हाने का चमच चायबayan नमक आप इन सब चीजों को मिलाएंगे तो चले अब यह दिखाते हैं आपको बैसन और मेदे को में डालिया और इसमें अब डालेंगे अलो हाथ को अच्छे से साफ करना है अच्छी तरह साफ करके उसके बाद इसको यह काम करना है अब आसमें प्याज डालेंगे नमक, जीरा, कुट्यू इमेरच, राचिडी पॉर्ड, गरीन चिली, पुदीना, सुखा दनिया, कुसूरी मेथी, हाफ चमच लिए माँए, दनिया, यहां, इसको हाथ की मजद से, अच्छे से मिक्स करते हैं, कमबाइन करते हैं, मिलाकर पिर आपके दिखाते हैं, तो आप चले, बैटर है मैं में सब्साइए जों थे जानी, आफ लीकी जों उत्सी चाहिा है प्वामाजा यह जानी निक्स करेंगा है तर्दस करें थांख्य हरा लोगा खाओ आप चम्मत की मदद से निकाल सकते हैं लेकिन मैं तो हाथ से काम करता हूं भाई ठीक है मैं तो हाथ से निकालूंगा ठीक है और बिसमिला करते हैं ऐसे हाथ की मदद से आपने और इसी तरीके बनाएगा मैदा और बेसन इसका जो कॉंबिनेशन है ना मार्कीर में जो आपको पकोड़े मिलते हैं वो ऐसे ही मिलते हैं खाली बेसन से आपके पकोड़े कभी वज़दार नि बढ़ेंगे आपको मैदा एड़ करना ही पड़ेगा यह ऑप्शनल नहीं है यह पक्का है इसमें डालना है और फिर ही इसमें बजार बाला टेस्ट आएगा आपको जो मेरी बेहने सुन रही है जो माये सुन रही है वो भी देख लें रमजान आ रहा है रमजान में इसी तरह बनाएंगे आपकोड़े बड़े जबनते हैं बहुत अच्छा बनते हैं ठीक है इसी तरह से जाने गेए यह मैं डाल दीए वेले हाथ देख लेगे ठीक है हाथ से काम केया करें तो अच्छा होता है लिकिन हाथ को अच्छे से बारट चिके तरीक्टे से अब इनकी सियार चल्च पी दिखते हैं मशाolit इसको जादा बलो नहीं करना। नो गल्ती करते हैं को बहुत ज़्यदा फ्राइगा नज़र आ रहे आपको ठीक इसी तरह से बनाने और इसको तरह की जिए गाएं उर मेरे बाई मेरा चैनल फूड मलक स्टाइल जुरू सब्सक्राइब कीजेगा है दोस्तों से भोलिएगा और लाइक करें जिएगा तो नाजरीन देखें अभी हमारे जब पकोड़े थे ननने मुन्ने मुन्ने कितने प्यारे फ्राई होके तियार हैं तो यहारी मेचे लगाई है फुदी ना तनिया का पता लगाया तो टमाटर की है आप जब महमानों के आगे ऐसे पेश करें ना तो इसी तरह इसको सजा के ब सजा के पेश किया करें इससे आदमी की वह रिजत बढ़ती है ठीक है पता चलता है लोगों को वाकिन को कुछ पता है तो अब आपको दिखाएंगे कैसे बने हैं तो अब यह मुक्त खा के चक कराएंगे कि बना कैसा है कि माशाजा क्रचना क्रिश्वी जबर्दास है तो भी हमारे चैनल को आपने लाइक और चेर और सब्सक्राइब जरूर करना है अगर आपको ऐसे आसी डिश्वी जबर्दास डेली बेसिक पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे चैनल का नाम था फूड मलक स्टाइल और आप देखरेंगे थे मुहम्मद और ये मारे जो पकोड़ें माशालला बहुत बढ़के तया अच्छे हुए हैं तो फिर हमें फॉलो कीजिए और रोज रोज नेने एस पी लीजिए और लाइक शेयर जूर कीजिए और खुश रहिए बाद रहिए इसी के साथ मुझे जाज़ दीजिए मैं आप तेखरेते अल्मलेकॉ